जिज्ञासा के माध्यम से खुशी। That's TRS Clips Hindi, happiness through curiosity दोस्तों। अगर आपके पास एक टाइम मशीन होती तो इंडियन history के कौन से पीरियड में आप जाते उस टाइम मशीन के थ्रू स्टडी करने के लिए या चीज़ों को जानने के लिए?
मैं बिल्कुल एकदम हड़प्पा जो मोहनजोदारो के पीरियड में जाना चाहूँगा।
ओके।
मैंने टाइम मशीन भी इसी तरीके का मॉन्यूमेंट में रिकमेंड किया है, क्योंकि मॉन्यूमेंट में भी जो ना आपको एक टाइम मशीन होना चाहिए जो म्यूजियम में है, कि ताकि जो ना one can travel through the time.
हम्म।
जो जैसे आप जो ना इसमें, अ, दिल्ली का जो, जो मंदिर है ना, उसमें एक बोट राइड है, तो वो बोट राइड में अगर आप जाएंगे तो आप डिफरेंट पीरियड्स ऑफ history आप जो ना इसमें च-, जा सकते हैं। तो उसी तरीके के टाइम मशीन ये म्यूजियम में भी रहना चाहिए। ये कौन सी काल में आप पहुंचेंगे, जैसे आप जो ना, ए, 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 अशोका का पीरियड पहुंच गया, अशोका के बाद जो ना कौन सी पीरियड है, गुप्त काल में शुंग कुषाण में आ गया, फिर जो ना आप हर्षा का पीरियड में आ गया, फिर सल्तनत में आ गया, फिर मुगल में आ गया।
हम्म।
तो ये सब चीज़ों में जो ना एक क्यूरियोसिटी जगाएंगे, लोगों को जो ना बहुत अच्छा लगेगा। ये history जो है ना बिल्कुल ऐसी वैसी सब्जेक्ट नहीं है, इसे वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट करके जो ना लोगों को लगेंगे, तो वो ज़रूरी है।
हम्म। हम्म, ओके, पर क्यों हड़प्पा और मोहनजोदारो सर?
हड़प्पा मोहनजोदारो पहले हम लोगों को हंड्रेड इयर्स पहले, जो नाइनटीन ट्वेंटी सेवन के पहले हम लोगों को ये पता नहीं था कि हमारा history इतनी पुरानी history है।
जी।
तब तक लोग ये समझते कि हमारा history जो ना चालू हो रहा है six hundred B C. Six hundred B C का मतलब है बुद्धा का पीरियड, तो वो, वो लोग उतना ही समझ रहे थे। उसके पुरान पहले जो है वैदिक काल था, लेकिन वैदिक काल क्या है इसको बारे में ठीक से पता नहीं था। लेकिन it was this one Harappa देख लिया था जगह, लेकिन द-, हड़प्पा का रियल इम्पोर्टेंस क्या है ये पता नहीं था। फिर बाद में जो मोहनजोदारो मिला, तो मोहनजोदारो में भी ये फोर हंड्रेड किलोमीटर्स की दूरी में ये दोनों जगह पे बिल्कुल उसी तरीके से ब्रिक जो हड़प्पा में था उसी तरीके से ब्रिक यहाँ पर भी मिला, उसी तरीके से टाउन प्लानिंग वहाँ जो है वो यहाँ पर भी मिला, उसी तरीके से जो ना pottery मिला, जो वेइंग जो वेट है वो भी एक ही जैसे।
जी।
तो लोगों को पहली बार पता चला ये दोनों इतनी दूरी में है लेकिन एक ही civilization है।
हम्म।
फिर यहाँ से जो सील मिला है, the same kind of seal जो ना मेसोपोटामियन कल्चर में मिला, and that too at a depth of two 600 BC. अच्छा, उनका तो पूरा डेटिंग हो गया था। तो हम पहले क्या समझ रहे थे, हमारा जो 600 बीसी तक ही है, उसके पहले का पता नहीं है। लेकिन पहली बार ये पता चला 2600 बीसी तक जाने वाले हमारा एक history है and that was the eureka moment of Indian history जो Harappa and Mohenjodaro civilization. Not only that we had trade relation with Mesopotamian civilization, ये भी पता हो गया।
हम्म।
तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि वो हंड्रेड ईयर्स पहले हम लोगों को ये सब कुछ पता नहीं था। Let us say 93 years पहले हम लोगों को पता नहीं था। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं टाइम मशीन मिलेंगे तो मैं हड़प्पा मोहनजोदड़ो में जाऊँगा।
क्योंकि और क्या क्या मिल मिले हम्म।
क्या क्या बहुत सारे अब भी हम लोगों ने डिसाइफर नहीं कर पाया, उनके इंस्क्रिप्शन जो है डिसाइफर नहीं कर पाया।
जी। पर कोशिश हो रही है?
कोशिश चल रहे, लेकिन जब तक आपको एक ट्राइलिंगल इंस्क्रिप्शन नहीं मिलेंगे।
क्या?
जैसे ट्राइलिंगल इंस्क्रिप्शन का मतलब है एक नॉन लैंग्वेज, फॉर एग्जांपल जैसे इजिप्शियन जो हीरोग्लिफिक था, ये भी ऐसा ही था, कुछ पता नहीं था, लेकिन उसमें एक ट्राइलिंगल इंस्क्रिप्शन मिल गया तो उसमें एक ग्रीक में था, तो ग्रीक जाना हुआ वो था।
जी। हम्म।
Then you had Coptic language and then you had hieroglyphic also. तो एक पहले था तो उसी से जो ना पूरे तीनों आ गया।
मतलब मान लो देवनागरी के साइड में इंग्लिश में कुछ लिखा है और चाइनीज़ में कुछ लिखा है, तो आप चाइनीज़ जान पाओगे क्योंकि आपको देवनागरी और इंग्लिश आती है।
हाँ, यस, हाँ, आसान है देवनागरी।
ओके।
उसी तरीके से मेसोपोटामिया में भी ऐसा क्यूनिफॉर्म, पहले क्यूनिफॉर्म किसी को पता नहीं था, लेकिन ओल्ड पर्शियन पता था। तो एक इंस्क्रिप्शन ऐसी मिल गया जो ओल्ड पर्शियन में भी है, क्यूनिफॉर्म में भी है, और फिर एक दूसरा एक और लैंग्वेजेस में।
जब बोलो बोलो सर।
हाँ, तो इसलिए जो ना, तो उसी तरीके के जब तक जो ना ट्राइलिंगल लैंग्वेज नहीं मिलेगा तो बहुत मुश्किल है।
इसलिए डिगिंग करना ज़रूरी है क्योंकि कहीं वो शायद इंस्क्रिप्शन पड़ी हुई है पर उसे ढूंढना ज़रूरी है।
डिगिंग करना ज़रूरी। हम्म, यस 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 यस।
तो क्या पाकिस्तानी गवर्नमेंट ये करेगी? <laughs>
हाँ, नहीं, पाकिस्तानी गवर्नमेंट भी होना चाहिए, हमारे इंडिया में भी काफ़ी जगह है। अभी हमारा जो ना जितने भी ये है, जो हमारा जितने भी साइट्स इंडिया में हम लोगों को मिला है, तो वो सब जो है ना फैसिनेटिंग साइट्स है।
हम्म। ओके ओके। um, अगला सवाल,
यस।
एक बुरे आर्कियोलॉजिस्ट में और एक अच्छे आर्कियोलॉजिस्ट में फ़र्क क्या होता है?
एक अच्छे आर्कियोलॉजिस्ट वो होता है, एक तो खैर तो he has to have vast reading होना चाहिए, एंड सिर्फ इंडिया के बारे में नहीं, पूरा दुनिया का history के बारे में एक कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज होना चाहिए। And then he has to have a specialization.
in Indian history also. तब जो ना वो पूरा इंडिया का इंडिया की चीज़ें जो ना वर्ल्ड कंटेक्स्ट में रख पाएँगे।
ओके।
अगर वो नहीं किया तो सिर्फ इंडिया का है तो उनका जो लिमिटेड नॉलेज होगा और फिर वो क्रिएट करना कि इंडिया इतना बड़ा था, वो था, ये था, दुनिया में कहीं पर भी इतना बड़ा civilization नहीं था, हमारा civilization ही सबसे अच्छा है। ये एक नैरेटिव जो आजकल जो ना हम लोग देख रहे हैं, क्योंकि पूरा दुनिया में जितने भी लोग हैं, हमारा तो वन ऑफ द फोर और फाइव civilization में एक है, उसमें कोई शक नहीं है।
हम्म। जी।
लेकिन हम भी सबसे बड़ा है, हमारे पास जो है ना पुष्पक विमान था, या हमें सर्जरी आते थे उस ज़माने में, या हमें हमारे पास ना इंटरनेट था उस ज़माने में महाभारत पीरियड में। ये सब जो ना तब जो ना आते है कि वो सिर्फ जो ना ज़्यादातर जो ना हम सिर्फ अपने ही history पढ़ने के लिए कोशिश करते हैं और इसको बारे में जो ना बहुत कुछ बड़ा चढ़ा के कह देते हैं, जो आर्कियोलॉजिस्ट मानते नहीं है।
हम्म। जी, पता है ये पॉइंट बहुत ज़रूरी है और मैं हिंदी पॉडकास्ट पर इसके बारे में थोड़ा सा बात करना चाहूँगा।
हाँ हाँ।
जब मैं इंग्लिश पॉडकास्ट कर रहा होता हूँ, मैं वर्ल्ड history पर टॉपिक्स ला सकता हूँ, पर अगर मुझे वर्ल्ड history के बारे में हिंदी पॉडकास्ट पर बात करनी है, मैं थोड़ा सा डर जाता हूँ क्योंकि वर्ल्ड history के टॉपिक्स चलते नहीं, क्योंकि हर भारतीय को ना भारत के बारे में ज़्यादा जानना है और वो बहुत अच्छी चीज़ है कि आप पेट्रियाटिक हो, आपको खुद के कल्चर के बारे में जानना है, पर दुनिया के बारे में भी सीखो, इंटरनेट का फ़ायदा उठाओ, आपकी नॉलेज बढ़ेगी।
सही। सही। सही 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 बिल्कुल बिल्कुल सही। बिल्कुल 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 सही सही सही।
आ, जब ये राउंड खत्म होगा मैं आपको वर्ल्ड history के बारे में भी पूछना चाहूँगा।
ठीक है ठीक है ठीक है।
क्या पिरामिड्स के बारे में सोचते हो?
हाँ हाँ सही सही या या
ओके, मज़े करने वाले हैं हम sir. Anyway
but over patriotism भी जो ना बहुत ज़्यादा जो ना डेंजरस है वो देखना पड़ेगा या हाँ हाँ जान कुर्बान है जान कुर्बान है लेकिन
जी जी, ओवर पेट्रियोटिज्म हंड्रेड परसेंट। देश के लिए अपनी जान दे देना अच्छी बात है, पर पर जो देश के बाहर हो रहा है उन चीज़ों के बारे में भी जानो।
ठीक उसको भी सही।
ओके। <laughs> बहुत पैशनेट हो गया है।
अरे नहीं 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 होना चाहिए one has to be one has to be.
okay Okay जब आप ऑन फील्ड होते हो, जब आप किसी डिग के लिए जा रहे हो, तो आप कौन से कपड़े पहनते हो?
हाँ। नहीं हम लोग जो ना मोस्टली मैं टी शर्ट पहनता हूँ।
जी।
कैप तो ज़रूरी है क्योंकि जो ना धूप आपको झेलना पड़ेगा। And then you have to have a knife also. वो archaeology हाँ नाइफ वो मारने के लिए नहीं लोगों को, वो जो ना सर <laughs> नहीं नहीं वो तो सिर्फ जो ना हमें जो ना जो भी चीज़ें निकालते हैं वो हमारा जो ना गेटी से नहीं, हम जो चाकू से निकालते हैं, मिट्टी जो खुरचते हैं।
नाइफ। ए डाकू। ओके।
And sometimes we'll be having surgical knife also. तो बिल्कुल आपको सर्जरी करना पड़े एक एक चीज़ जो है ना, जो जैसे अभी सिनोली में करके जो ना एक जगह पे जो डॉक्टर मंजुल एंड मंजुल ने जो एक्सकेवेशन किया है, वो बहुत महीन तरीके से उन्होंने एक्सकेवेशन किया।
क्यों?
एक तो डिस्कवरी बहुत बड़ी चीज़ है, उन्होंने उनका डिस्कवरी है जो जो, जो चैरियट जो उन्होंने डिस्कवर किया है doctor Manjul and Sanjay Manjul and Arvind Manjul, ये एक बहुत बड़ा डिस्कवरी है जो इंडिया में इतना बड़ा डिस्कवरी जो है ना बहुत कम हुआ है।
लेकिन जिस विद craftsmanship से उन्होंने वो सारी चीज़ें खोद सर्जिकल नाइफ से खोद के निकाला है दैट इज़ रिमार्केबल.
क्योंकि एक्सकवेशन के टाइम पे चीज़ें टूट सकती हैं अगर आपने
टूट सकते हैं, टूट सकते हैं। एक एक चीज़ ना बहुत फाइनली निकालना पड़ेगा। And Sanjay Manjul is a very good artist also.
Okay.
तो इसीलिए इतनी चीज़ जो है ना इतना बड़ा काम वो कर पाए।
Okay.
So one has to be an artist also, one has to be a visionary also, one has to be dynamic also. थोड़ा सा हिम्मत भी चाहिए, जैसे इन सारे सिचुएशन से, जैसे नक्सलों का हो गया, डाकुओं का हो गया, सिचुएशन में जो ना आपको फेस भी करना पड़ेगा।
हम्म, और एक गुड पॉडकास्टर होना भी ज़रूरी है आजकल।
यस यस यस, वो अगर होगा तो खैर तो क्या कहना। <laughs> जो हमारे पास नहीं अभी तक जो ना, अभी मेरे ख्याल में शायद एक आप कर रहे, दो तीन लोग ने और भी किया है, वैसे लोगों ने किया नहीं है।
मुझे बहुत मज़ा आता है।
अच्छा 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 अच्छा।
आ, जब मैं archaeology से बात करता हूँ आप लोगों के पास बहुत सारे एक्सपीरियंसेस होते हैं कहानियाँ होती है एक्सपीरियंसेस होते हैं।
सही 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 सही।
और आ, एक अजीब सवाल पूछना चाहूँगा।
हाँ हाँ।
आपको कभी स्केलेटन मिला है कंकाल मिला है?
हाँ कंकाल, हाँ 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 हाँ।
क्या महसूस होता है जब एक स्केलेटन मिल जाता है?
देखिए, an archaeologist is a scientist.
Okay.
वो कंकाल जो ना डरते जो है ना, वो वो लोग है कि जो ना इन सब चीज़ों को जो ना उस तरीके से नहीं देखते हैं। लेकिन हम लोग जो ना खैर तो ये है कि you are a scientist and you are looking at it from the material point of view.
Okay.
हाँ, इसका क्या उम्र होगा, ये whether it is he is a man और ही इज़ ए वुमेन, इनका रेस क्या रहा होगा, कितने साल में ये इनका डेथ हुआ होगा, बिल्कुल एकदम साइंटिफिक अप्रोच है। तो इसीलिए जो ना वहाँ जब archaeology जो ना फील्ड में जब पहुँच जाते हैं, he is completely a scientist. वो एक हिस्टोरियन की तरफ देखते नहीं है। हिस्टोरियन होगा तो थोड़ा सा डर जाएगा, अरे डर जाएगा, अरे ये क्या कंकाल मिल गया, अरे भाई निकाल को निकाल निकाल के फेंक दो। आर्कियोलॉजिस्ट ऐसा नहीं है, it's a great discovery for him and then he approaches the subject very scientifically.
hmm. Okay. Skeletons का क्या महत्व होता है वैसे? मतलब अगर आपको
स्केलेटन से आपको जो ना पूरा which race is this one.
Okay वहाँ के लोगों के बारे में पता चल पर भारतीय ही होंगे ना I am assuming.
हाँ, यस। नहीं, भारतीय ही होंगे, भारतीय होंगे, लेकिन जो ना हम अक्सर जो लोग कहते थे ना, हम लोग ये वहाँ से माइग्रेट करके आया है, ये सेंट्रल एशिया से माइग्रेट करके आया है, यूरोप से माइग्रेट करके आया है।
ओके.
तो ये सब चीज़ें जो ना आजकल भी सवाल जवाब होते रहते हैं, लेकिन उसको जवाब देने के लिए ये सारी चीज़ें जो ना अभी प्रोफेसर डॉक्टर शिंदे साहब ने एक स्केलेटन का जो ना वो निकाल के जो ना उन्होंने उन्होंने पूरा जो ना इसी के बारे में रिसर्च किया है एंड दैट उसका डीएनए का टेस्ट किया है। तो उस वो उन सब चीज़ों में पता हो जाते हैं whether they are indigenous, whether they are migrant from some other countries, अगर है ये कौन सी रेस की बिलोंग करते हैं, ये सब सारी चीज़ें जो ना आपको डीएनए टेस्ट से पता हो जाएगा।
Okay कुछ अजीब पता चला है? किसी
बहुत सारी चीज़ें जैसे राखीगढ़ी में प्रोफेसर शिंदे साहब ने जो एक्सकेवेशन जो किया है एंड उसमें से जो डीएनए जो निकाला है तो उसमें ये पता चला है कि वो लोग जो ना पूरा इंडिजिनस लोग हैं। ये नहीं कि पहले जो हम लोग कहते थे ये सेंट्रल एशिया से एशिया से आए थे, वेस्ट एशिया से आए थे, हाँ वो जो आर्यन माइग्रेशन वो थियरी वगैरह जो है ना वो सब जो ना अभी तो on the basis of the history I mean this one scientific studies हम लोग बदल रहे हैं पूरा।
आर्यन थियरी। अभी भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में जानना ज़रूरी है और हम और ज़्यादा जान रहे हैं टाइम के साथ ना?
बिल्कुल टाइम के साथ।
history अभी भी हम सीख रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जैसे साइंस का डेवलपमेंट होगा तो बहुत सारे जो हम लोगों को जो पहले जो हम लोग सोच रहे थे वो सब जो ना हम लोग चेंज करना शुरू हो जाएंगे। हो रहा है, हो रहा है।
Okay.
But you should have an open mind. ये नहीं होना चाहिए मेरा ही कल्चर जो ना सबसे बड़ा है and we are the chosen of the people और हमारा ही सब कुछ है, हम लोगों को वो पता था ये पता था, ये थिंकिंग नहीं होना चाहिए।
हम्म
अगर वो थिंकिंग हो गया, गया काम से।
हम्म हम्म।
Open, keep an very open mind.
जिस तरह से क्रिकेट में कुछ यंग प्लेयर्स अपने करियर में पहले ही बहुत अच्छे से खेलते हैं और फिर घमंड हो जाता है, उसी तरह इंडिया अभी ऊपर आ रहा है और घमंड के साथ हमें नहीं खेलनी चाहिए, हमें सीखना चाहिए।
Yes, घमंड हो जाते हैं। सही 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 है, हाँ, कमिंग है। यस यस बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ओके, एएसआई का एक पार्ट डायनासोर्स पर फोकस्ड है क्या सर?
हाँ, वो जियोलॉजी में है।
ओके,
हाँ, डायनासोर्स है ना, जैसे आ, इतने साल पहले यो कुछ मध्य प्रदेश का कुछ पोर्शन है, जैसे वहाँ का है आपका जो ना मंदसौर जो एरिया है, उन जगह पे जो ना आजकल भी जो ना डायनासोर का एग्स मिल जाते हैं, एग्स मिल जाते हैं।
डायनासोर के एग्स गुफा में?
हाँ, गुफा में भी है, बाहर जो ना खेत में, इसमें भी है, फील्ड में भी है, अब भी है, कई जगह पे है। लेकिन वो फॉरेस्ट जो ना बताते नहीं है, बताना भी नहीं चाहिए, वरना लोग जो ना उसको जो ना छेड़छाड़ करेंगे।
हाँ हाँ,
So that was I mean millions of years पहले जो ना वो था।
पर क्या छेड़छाड़ करेंगे एग्स के साथ?
वो एक वेगनर का एक थियरी है, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी करके। पहले ज़माने में जो ना ये जितने भी कॉन्टिनेंट्स आजकल जो ना हम लोग जो ना एशिया है, यूरोप है, वो सब कहते हैं, ये सब एक था पैंजिया पे।
मतलब आप पैंजिया।
देन दिस पैंजिया जो ना after then because of certain movements, tectonic movement भी हो सकता है, एंड और द जो एक्सपेंशन ऑफ द कॉस्ट जो जो प्लेट है, जिसकी वजह से जो ना दूर दूर हो गया। अब भी आप जो ना इंडिया का और अफ्रीका का पोर्शन एंड साउथ अमेरिका दोनों एक साथ रख के देख लीजिएगा, बिल्कुल एक जैसे जो ना बिल्कुल जिगजो पजल जैसे एक साथ हो जाएगा।
हम्म, मतलब साउथ अमेरिका, अफ्रीका और भारत जुड़े हुए थे।
भारत आज जुड़े थे, ऑस्ट्रेलिया ऑल्सो।
हम्म,
तो इसलिए अब भी जो वहाँ जो फॉसिल्स मिलते हैं एक जैसे फॉसिल्स मिलेंगे आप।
मतलब अफ्रीका में जो फॉसिल्स मिलते हैं वो बिल्कुल मध्य प्रदेश के फॉसिल्स की तरह है।
मध्य प्रदेश में भी है and that is I mean in Australia also.
सो दैट वेगनर का जो ना जो थियरी था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी कहते हैं उसको।
हम्म।
तो उसी में ये सारी चीज़ें आती हैं, वो जियोलॉजी में आते हैं। लेकिन हम लोग आउट ऑफ इंटरेस्ट जो ना, जो मैंने कहा कि जो ना you have to have a vast study of all this things, तभी archaeology में आप फोकस कर पाएंगे।
दोस्तों टीआरएस क्लिप्स हिंदी को अगर सपोर्ट करना है तो ऐसे वीडियोस दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। टीआरएस हिंदी बहुत जल्द लौट के आएगा।